नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप sabudana से बनी सिर्फ एक जैसे ही खिचड़ी खा के बोर हो गए हो तो आज मैं आपको sabudana से बनी एक स्वादिष्ट और चटपटी ऐसी खिचड़ी बना के दिखाने वाली हूँ, जो आपने पहले इस तरह से कभी नहीं बनाई होगी ना खाई होगी। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें एक चम्मच तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा कप मूंगफली डालनी है। तो मैंने यहाँ मूंगफली के छिलके नहीं निकाले हैं, तो आप ये रेसिपी मूंगफली के छिलके निकाल के भी बना सकते हो। तो अभी हमें इस मूंगफली को इस तेल में एक मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर हमें इस मूंगफली को एक प्लेट में निकालना है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ आधा कप बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। तो मैंने यहाँ आलू को थोड़ा सा बॉईल कर लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें आलू भी इस तेल में एक मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेने हैं। फिर ये आलू भी हमें एक प्लेट में निकालना है। फिर ये रेसिपी बनाने के लिए हमें गैस पे फिर से एक बर्तन रखना है और इसमें हमें दो चम्मच तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर ये दोनों तड़तड़ने के बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है और इस हरी मिर्च को अच्छी तरह से तेल में फ्राई कर लेना है। तो अभी यहाँ हरी मिर्च फ्राई हो चुकी है। फिर हमें इसमें दस बारह कड़ी पत्ता डालने हैं और इन्हें भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर हमें इसमें फ्राई किए हुए मूंगफली और आलू डाल देने हैं और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। फिर ये रेसिपी चटपटी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बारीक कट किया हुआ टमाटो लिया है, तो हमें टमाटो इसमें डालना है और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को एक मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। और इस टमाटर को अच्छी तरह से स्मैश कर लेना है। तो यहाँ मैंने टमाटो को अच्छी तरह से स्मैश कर लिया है। फिर मैंने यहाँ एक कप फिर मैंने यहाँ एक कप भिगोए हुए sabudana लिए हैं। तो मैंने यहाँ एक कप sabudana को दो घंटे तक भिगो के रखा था। फिर हमें ये sabudana इसमें डालने हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई धनिया डालनी है और स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर आखिर में अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से एक मिनट तक मिक्स कर लेना है। तो अभी ये रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। तो आप इस तरह से झटपट chatpati sabudana खिचडी बना के गर्मा गर्म नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.